हलो बच्चो तो आज हम फिर से आगे हैं एक होर कोशन लेके सो एंचियाटी सीरीज का आज हम सिख्थ कोशन सॉल करने बाले हैं सो लेस्स टार्ट विदाल बुइस्टिंग टाइम इसमें क्या बोल रहे हैं फोर पॉइंट चार्जिस है 2μ C,-5μ C, 2μ C, 5μ C जो कहां पर लोकेटड़ है स्केर के कॉर्नर की ओपर हमने फोर्स फाइंड़ करनी है कितनी फोर्स लग रही है 1μ C की ओपर जो सेंटर की ओपर वो प्रेजंट है ठीक है अब ये सेंटर के ओपर प्रेजंट है तो इसका डिस्टेंज मुझे 10 सेंटीमीटर गिवन है सबसे पहले तो हम स्क्यार ड्रा कर रहते हैं ओके, अपने A, B, C and D चार्जिस लिख लेते हैं 5μC, 2μC, माइनस 5μC सेंटर पे जो है इसके, कितना चार्ज पड़ा हुआ है 1μC, अगर हम देखें, यह इस पर फोस लगाएगा यह इस पर फोस लगाएगा, इस पर फोस लगाएगा और यह वला है इस पर, पलता कि यह चारों आपस दूसरे के पर फोस लगाएगा लेकिन हमने सिरफ उन्होंने पूछा इसका है तो हम सिरफ इसकी कैलकुलेट करेंगे अब यह तो डाइगनल है डाइगनल के सेंटर में प्रेजेंट है इसका मतलब मुझे डाइगनल का हाफ निकालना होगा और इसका में डिस्टंस कितना गिवन है मुझे 0.1 0.1 0.1 0.1 0.1 एक्चली यह 10 cm में था तो अगर में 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 करूट करूंगी तो 0.1 मेटर आजएगा अब डा इगनल का जो है वो क्या फौर्मला होता है मेरे पास? अंडरू ए है ए जो है वो जो हमारी कॉरangen की जो घिवन होता है हम वो लिखते है तो यह मेरे पास हागा 0.1 बट मुझे क्या चाहिए डाइगनल का हाफ चाहिए यह पूरा डाइगनल लिकिन मुझे सिरफ इतन इतनी चीज ही चाहिए तो इतनी चीज चाहिए तो यह center का center में point है ना center में point है तो इसका मतलब diagonal जो है वो equally two parts में divider हो रहे है इसका मतलब कि मैं इसे क्या का दूँगी divided by two का दूँगी अब मैंने इसका point जो है वो simply 0.1 under root 2 divided by 2 अब 2 को मैं लिख सकती हूँ 0.1 under root 2 2 को मैं लिख सकती हूँ under root 2 यह under root 2 एक जो है वो cancel हो गया मेरे पास बचे गया 0.2 under root 2 अगर आपने point open करना है तो यह बन जाएगा हमारे पास यह अब यह जो है मेरे पास value आगी किसकी इस portion की यह जो मेरे पास डाइगनर बने बट अगर हम देखे तो यह जो है